नमस्कार, मैं मुपिशेक त्यागी ICC विश्चुकप 2019 खत्म होने के बाद से भारते क्रिकेट प्रिसेंसकों को जिस एक सवाल का सबसे ज़्यादा इंतजार है वो ये कि आखिर मेहंदर सिंग धोनी टीम इंडिया में वापसी कप करें सवाल लंबे समय से किया जा रहा है लेकिन जवाब ना तो सलेक्टर्स के पास है और ना ही कप्तान और ना ही कोच के पास धोनी को क्रिकेट से दूर हुए करीब चार मेहने हो गए हैं लेकिन अब जब Western Days के खिलाफ टीम में भी दोनी को जगा नहीं मिली तो दोनी को लेकर सवाल एक बार फिर से उतने लगे हैं लेकिन अब Western Days के बाद भारत टीम को टीन मैचों की T20 Series के लिए श्रिलंका और फिर उस्टेलिया की मेज़वार निकर ली है और इसके बाद टीम न्यूजिलेंड का दोरा करी तो ऐसे में खबर है कि दोनी श्रिलंका के खिलाफ मैदान पर वापसी कर सकते हैं तो कि टीम मैनेजमेंट उन्हें सीधे उस्टेलिया या न्यूजिलेंड के खिलाफ मैदान पर उतारने का जोखिम नहीं उठाना चाहेगा ऐसे में उन्हें श्रिलंका के खिलाफ ले हासिल करने का मौका दिये जाने की पूरी संभावना है ICC विश्चुकप 2019 के सेमी फाइनल के बाद से करीब चार महिने तक अंतराष्ट क्रिकेट से दूर रहने के बाद मेहंदर सिंग धोनी ने हाली में अभ्यास के लिए मैदान पर वापसी भी की है इसके अलावा दोनी ने जिम में जाकर फिटनेस पर पहले की तरह काम भी करना शुरू कर दिया है वो इस्टेडियम में बैडमिंटन, टैनिस और बिलियर्ड खेलते नजर आ चुके हैं जो उनकी तयारियों का हिस्सा है तो इन सब बातों से ये साफ है कि धोनी खुद को तयार कर रहे हैं साल 2020 की शुरुवात में ही टीम इंडिया 3 T20 मैचों की सिरीज के लिए शिरलंका की मेज़बा निकरेगी सिरीज का पहला मैच 5 जनवरी को गोहाटी में खेला जाएगा इसके बाद और्स्ट्रिया की टीम भारत दोरे पर आएगी भारत और्स्ट्रिया के बीच 3 मैचों की वंडे सिरीज होगी इस सिरीज का पहला मैच 14 जनवरी को मुंबाई में खेला जाएगा इस सिरीज के बाद टीम इंडिया 5 जी 20, 3 वंडे और 2 टेस्ट मैच के लिए न्यूजिलेंड का दोरा के दिए वैसे जब शिरलंका के लिए टीम चुनी जाएगी तो एक नई चैन समीती हो जिसके मुखिया दिलिप वेंगिस्ट्रिकर हो सकते हैं तो यह भी देखना होगा कि वो नई चैन समीती किन खिलाडियों पर भरोसा करती है।